नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्वालत दोस्तों आज के इस वीडियो पे हम बात करने वाले हैं 9 दश और 11 शितंबर के आपके राशी की महाराशी फल के बारे में सबसे पहरी दोस्तों जिनकाव यश में बर्ट दे है या फिर अनवर्सरी है आप शबी को मारे तरब से देर शारे शूख कमने आप दिन दोनी रात चोगनी तरखी करें तो आई दोस्तों से के शाहत बात करते हैं याश में गरहों के सद्धिक येश योग बनेंगे और इन्हें शबी का शरब की राशी पर क्या होगा किन गिन चीजों को लेकर याश में आपको शावदाने नहां होगा और आकर कौन कौन श्री कारी आप के लिए बागी चलूं दोस्तों वीडियो को बिल्कुल इमिशना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें वीडियो के अंदर में बहुत यह अच्छी उपाई हैं जिनने करके आप इन दिनों को और भी ज्यादा बहागी शाली बना पाएंगे उससे पहले दोस्ते आप चैनल पर नए हैं में दोस्तों चैनल को भी सबस्क्कैब कर लें शाथी बैल आइकन को प्रेश करके औल परश लियएक करो दे सीजान लेथCRPad पहले गरहों के बारे मैं शबसे पहले दोस्तों नौ शुतमबर के बात करें तो गुरू बार का दिन होगा शुकल बाद के तीरत्या थी और हस्तन राहुल कल के शमय की बात करें तो यह शमय रहेगा दोपर के एक बचकर चपन अचेकर शाम की तीन बचकर अठाईश में तक ध्यान रहें। आप यह राहुल कल के शमय में कोई भी शुब और महत्पून कार्यों को बिल्कुल ना करें। पढ़े दिन कने राश का प्राहं तुला राशी में गोसर कर जाएंगे में दोस्तों अगले दिन की बास करेंे तो दोस्तों अगले दिन शुकरवार का दिन होगा शुकल ऐसके च्जडर होगी शित्रा नाम करने च्छतर के शाथी इं profound नाम का भी योग रहेगा जिए दोस्तों यह योग भी आपके लिए लाब कारी होंगे राउकल कर शमय दिन शुबा के 10 बच कर एकाउन मिट से रहेकर दोपर के 12 बच कर 23 मिट रहेगा और दोस्तों चेदरमाई दिन तुला राशी में ही शंचार करेंगे में दोस्तों आकरी दिन 11 शितंबर की बात करें तो शनीवार का दिन होगा शुल पच की पंची मिट दिन शुबा के 9 बच कर 19 मिट से लेकर शुबा के 10 बच कर 21 मिट रहेगा और दोस्तों चेदरमाई दिन तुला राशी को प्रांद ब्रिश्चिक राशी में संचार कर जाए तो आए दोस्तों बात करते हैं इन artifactsरे छिंद्र गमार्ष्ट गॉसर आपकी राशी मेंिसाथ जाना करते हैं फूरी विश्टार से दोस्तों या आप की सिंद्र हो सकती है लिए जो लोग समाजिक संक्ठन से जुड़े हैं उन्हें शमाज में सबके साथ अच्छा वैवार बना कर रखना चाहिए तो यह जो आपके लिए शमय होगे पारिवरिक जीवन सुखी रहेगा आपके घर से जुड़ा कोई निवेज जो है यह समय फाइदेमंद रह सकता है वहीं दोस्तों इंद्रों में अगर आपकी नेगेटिव को लेकर बात करें तो यह शमय अनावश्यक भ्रह्म पेदा होने के कारण एक दूसरे से कहा सुनी हो सकती है आर्थिक स्थिक को लेकर तनाव यह उत्पन हो सकता है दोस्तों यह धन वए होने की संभावना भी पाई जाती है जिसके कारण पारिवरेक इस्तियां जो है परत्यकूल हो सकती है दोस्तों इंद्रों में आपके लिए जो समय होंगे निरासा से भरावी शब्य होगा कोई आपके खिलाब यह समय जा सकता है इससे आप वो खुद को ठगा या फिर हताश्या महसूस करेंगे दोस्तों यह ह His Men पहुत समय होगा वह दोस्तों इंद्रों में अगर आपकी करियर को लेकर बात की इसवे जूँ आपको शुमे होंगे आपकी स्कारत्मक्तूश आपको नया मुकाम दिलाशकती है दोस्तों इन द Whats premi ? आपको आगह बढ़ने की रह दिखाएगा अपने मारक में आने वाल क किसी भी जो हाँ से जाने नौ दें ताकि इस समय तरक्की का कोई भी मौका आपके हाँ से छूट ना जाए वहें दूस्तों इन दिनों में अगर आपकी लव लाइफ को लेकर बात करें तो यह जो आपके शमय होंगे आपके लव लाइफ के लिए प्रोमानिक हैलों में और को लेकर बात करें तो आपको तवचा से जुड़ी समस्याओं का यह समय सामना करना पड़ सकता है दोस्तों यह में जो है अपनी उर्जा को वर्त में नश्ट ना करें और उसका जो है सधी उप्योग लक्ष को पाने के लिए करें वहीं दोस्तों इन दिनों में आपका इसक तनाव और चुनोदियों को पूरा करने के लिए उर्जा सक्ति को आप एकर्त कर सकेंगे आपको घर परिवार की समस्याओं पर ध्यान देना पड़ेगा फिर भी आपकी सुक चैन से बेठने की एक्षा पूरी होगी इसा गिनेस जी बताते हैं वहें दोस्तों इंदिन आप वपने ओफिस के रेगुलर काम के जो साथ इन चीजों को भी अच्छी तरह से सम将ल पाने में सक्चम होगे दोस्तों ये गरेंस जी आपको ये शला देते हैं कि डोस्तों आप वपने सिनियर्स के साथ ये बहास ना करें में गर आपकी पारेवरिक जीवन की बात करें त आपके लिए जो है अच्छा समय रहने वाला है आप उपने प्यार के साथ-साथ अधिक समय भी बिता पाएंगे दोस्तों यह समय प्यार की कमपनी को जो है आप अतेदी खुशी देंगे दोस्तों यह समय अगर आप किसी के साथ रिते में कमिटेड हैं तो दोस्तों आप उसके साथ साधी या फिर शगाई करना चाहेंगे दोस्तों इंदरों में अगर आपकी आर्थिक स्थितिकी बात करें यह जो समय होंगे आपके लिए फाइनेंस के मामले में दिन पोजिटिव रह सकता है जो निविस करना आपने तय किया है उससे आपका वित्य भष्ष उजवल नजर आ रहा है दोस्तों इसके अलावा भष्ष में यदि आप किसी परकार का निविस करना चाहते हैं तो उसके लिए प्रॉप्टी अच्छा विकल्ब होगा वहीं दोस्तों इंदरों में आपके लिए जो समय होंगे सभी के साथ कम्यूकेशन बनाई रखना महत्पुन होगा इससे आपके सहत तो अच्छी बनी रहेगी और मूट भी बढ़ियां रहेगा बलकि इसकी मदद से आप वने जिवन में होने वाली सभी चीजों को अच्छी तरके से समाल भी पाएंगे दोस्तों गेनेजी कहते हैं कि कम्यूकेशन आपके लिए बहुत महत्पुन होगा क्योंकि ये जो समय होंगे आप तरापुन पैस्तितियों का सामना भी कर सकते हैं वहीं दोस्तों इन दिनों में आप घर में मचलियों का एक वेरियूम रखें जिसमें एक काली वा फिर दस गोल्डेन मचलियां हो इससे प्रेम समन्द जो है मजूद होगे दोस्तों यश्मी आपको कौन से उपाय को करना चाहिए दोस्तों यश्मी धन प्राप्ति के महत्पुन उपाय आपको परदान कर रहे हैं तो दोस्तों जिराग गोर्षी शुनिएगा दोस्तों यश्मी आप हाथ में जल लेकर सच्चे मन से अस्तुति करें बोलें हे प्रमात्मा प्रमेश्वर मैं अपना नाम लेकर बोलें मैं मानलक्ष्मी के घर में मानलक्ष्मी के मत्र जब कर रहा हूं मेरी इसमें सफल होने क कामना है यह बोलते हुए जल को नीचे जमिन पर छोड़ दें और तीन बार बोले ओम श्रींग बेश्नुवी नमः दोस्तों अब आप आख मुंद कर मालक्ष्मी जी के मंद्र को 32 मिर तक जाप करते रहें और दोस्तों यह उपाय आपके लिए इतना भागी शर्य होंगी सब्सक्राइब करें वीडियो को अधिक सथिक लाइक करें शेर करें धन्यवाद